गुड मॉर्णी श्ट्रेंज ओनलाइन क्लासीज में आपका स्वागत है आज का टोफिक है रुजान क्या है कि वर्ट इज अप्टिट्यूड कि उसको एक्स्पिलेन किजी असेशमेंट ओफ अप्टिट्यूड अभीरूची किप्राय ऐसे देखते सुना है द्यापक को ऐसे कहते हुए सुना होगा कि ये जनमजात इस वेक्ति में ये एक जनमजात कलाकार है उचिपा हुआ है ये वेक्ति ये बच्चा है जो आगे चल के एक डोक्टर बनेगा ये बच्चा आगे चलके एक वकील बनेगा, ये बच्चा आगे चलके एक टीचर बनेगा, हम उसके वर्तमान को देखके उसके भविश्य की जो कामना करते हैं, ये सब अभी रूची के अधार पर है, अभी रूची को हम अभी योग गिता भी कह सकते हैं, यानि कि आपकी जो आप उसको लाइक करते हैं, इंट्रेस्ट है उसमें, जब आपको वो खेल खेलना आजाएगा, या कोई काम जिस में आपका इंट्रेस्ट है करने में, वो आपको काम करना भी आजाएगा, तो वो आपकी अभिरूची कहलाएगा. अब आगे है इसके अभी रूची का अर्थ और इसकी परिभास आई अभी रूची को एक भुष्य में होने वाली जो परफोर्मेंस की स्थीति की और संकेत करती है अभी रूची वो है जो हमें भुष्य में होने वाली जो परफोर्मेंस है उस स्थिति के और संकेश्ट करती है जबकि रूची का संबंद किस्चे होता है रूची का होता है भूत काल और वर्तमान काल किस्थिति से अभी रूची को हम जनमजात भी मानते हैं पहले हम क्या थे अभी रूची को जनमजात मानते थे पर आज क्या है अभी रूची जनम जात भी है और अरजित वातावरण से भी अरजित की जाती है जोन्स ने क्या कहा है अभी रूची के बारे में कि जोन्स ने अभी रूची की परिभासा दी है कि अभी रूची कोई योगता नहीं परंतु कुछ योगताओं को संभावी तविकास के बारे में भविश्यवानी करने में जो साहिक है वो अभी रूची है स्किनर ने कहा है कि विशेश कोसल ग्यान और रूचियां बताता है कि जो special skill, knowledge and interest है जो अपने वो aptitude है aptitude है special skill, knowledge and interest और देख मनो विज्यान कोने, बिंगम ने इसकी वेक्या की है कि जब हम गणिती विज्यान के लिए अभी रूची की बात करते हैं कि भोई से की उसकी बात करते हैं, कि भोई से में क्या जूड़ा होगा अगनित में कोण इंट्रेस्ट लेता है, विज्ञान में कोण इंट्रेस्ट लेता है, उसके हदार पर ही हम कह सकते हैं कि या आगे चलके विशेसे गया, सबजेक्ट विशेसे गया बन सकता है. वेरन ने दी है जैसे आप ये देख रहे हैं बुक्स में वेरन के नुसार कि अभिरुची वह देशा ये गुण का रूप है जो वेक्ति की उस योगविता की और संकेत करता है जो पर सिक्षन के बाद ग्यान दक्सता प्रिकिरिया आत्मक को सिखाता है जैसे भासा बोलना और संगीत उत्पादन की योगता कि आप किस कौन से भासा में इंट्रेस्ट है आप क्या करने की योगता रखते हैं वो आपकी अभिरुची है अभिरुची वह वर्तमान की देशा है जो भुष्य की अक्समताओं की और संकेत करती है टेक्सलर के नुसार सुपर के ने इसकी च गुनवत्ता की और संकेत करती है अभिरुची वो है जो वेक्ति की गुनवत्ता की और संकेत करती है कि इसमें क्या समय योगताओं है क्या काम करने की अक्समता है और भुष्य की और जो संकेत करती है वो कहलाती है बिंगम के अनुसार अभिरुची है इन सभी प्रिभावसाओं से जो दी गई है निशकर्ष निकलते हैं कि अभिरूची है व्यक्ति के कारिया और व्यवसाई करने की योगता की और संकेत करना है जैसे जैसे अपने इंट्रेस्ट हम गेन करते जाएंगे जो हम इंट्रेस्ट जिस भी सब्जेक्ट में है वो हम अचीव करते जाएंगे वो अपने अभिरूची बनती जाएगी ये एक विशेश आयुस्तर से निर्मित नहीं होती ये जनमजात ही होती है और वन्स का इसके उपर प्रभाव पड़ता है हैरिडिटी और इनवायर्मेंट का इसके उपर प्रभाव पड़ता है जैसे हम इनवायर्मेंट में रहेंगे जैसे बच्चे को सिक्ष्या देंगे जैसे बच्चे का रहन सेंद रखेंगे, जैसे उसका साथ वैभार करेंगे, वैसी उसकी अभी रूची बढ़ती जाएगी और गुणा आत्मक इसमें प्रिवर्तनाता जाएगा, गुणा आत्मक इसमें लाब होता रहेगा पहले हमने जो शीखा हुआ काम है, वो आगे के सीखने के काम में भी वो हमारा मददकार साभित होगा इसके बाद है विरूची की परकृती, पहले क्या मानते थे, कि अभी रूची जनमजात है या अरजीत क्यों ही है पहले स्टार्टिंग में बीशमिस्ती के आरम में विज्यानिकों को मनोविज्यानिक यही मानते थे कि जो एप्टिटूड है, वो हैरिडिटी का इफेक्ट पड़ता है सिरफ इसके उपर पर आज इसको यह मानते हैं कि इन्वायर्मेंट का भी इसके उपर प्रभाव पड़ता है क्या विरूची प्रिवर्तन सील है या स्तीर है येस, पहले मानते थे कि यह स्तीर है, अनुसंधान का भाव होता इसके अंदर पर अब क्या है, कि इसमें प्रिवर्तन किया जा सकता है, उसको यह से इन्वायर्मेंट दें किसी वी विद्यार्थी में अगर अभी रूची बढ़ानी है तो उसको बार-बार अनुसंधान करें बार-बार उसके उपर रिसर्च करें, उसको काम करने के अउसर दें तो उसमें प्रिवर्तन लाया जा सकता है आगे है अभिरूचियों के प्रकार कि टाइपस ओफ हैप्टिटूड दस्तकारिता बिंगम के अनुसार बता रखे हैं ये कि दस्तकारिकता में अभिरूची कलरक के कारियों में अभिरूची कि कलर कितने अच्छे से गणना कर देता है कितने स्पीड से वो टाइपिंग करता है सेक्षिनिक कारियों में अभी रूची संगीत और कला में अभी रूची डॉक्टर वेवसाय में अभी रूची वकालत में अभी रूची कि कोई वकील इतना expert होता है कि जूटे case को में भी बरी ले आता है engineering में अभी रूची और coastal way में अभी रूची यह बिंगम ने अपने इसके types बताए हैं फिर आगे केले मोहिदे ने बताए हैं कि मोखिक अभी रूची भी होती है कि बोलने में कोई इतना expert होता है अपने उसके सब्दों के प्रभाव इतना अच्छा होता है कि वो गल्त बोलते हुए भी कि वो सही नहीं है पर इतना प्रभाव से इतना प्रभाव साली बन जाता है अपने सब्दों के प्रभाव से अध्यापक में इस तरह के क्वाल्टी अगर बोलने कि मैं एक्सपर्ट है मोकिक अभी रूची है वरवल तो वो बच्चों में बहुत प्रभावसाली बन जाता है संख्या अत्मक नुमेरिकल अभी रूची कि संख्याओं को जोड़ना है कुछ उसको याद आ जाई कि मैं यहां कभी 15 साल पहले 20 साल पहले आया था वहां पर यह इस तरह की घटनाए हैं गती समंदी की विकल आते हैं सामने कितनी इसमें गती है किस विकल की कितनी इसमें दूरी है वो पहचानने के विरूची संगीत में समाजिक और यंत्रिक मेकै म्यूजिकल इस परकार के अफ्टिट्यूट जो एक विसेश योगता रखने वाले व्यक्तितव हैं उसमें चहुम की विकास करने में मददकार साबित होती है आगे है अभी रूचियों को मापना कैसे मापा जा सकता है अभी रूचियों को हम ऑबजर्वेशन के माध्यम से माप सकते हैं और प्रिक्षनों के माध्यम से भी माप सकते हैं और प्रिक्षनों के माध्यम से भी माप सकते हैं और प्रिक्षनों के माध्यम से उसको माप सकते हैं कि इसमें कितने अक्समताएं हैं या फिर हम प्रिक्षनों के माध्यम से उसको माप सकते हैं अभी रूचिय जो परिक्षन है एप्टिटूट टेस्ट उनके माध्यम से मापा जा सकता है जैसे ये तिन वर्गों में बाट दिया इन्होंने कि समयन्य अभिरूची परिक्षन बैटरी विभेद अभिरूची परिक्षन और विशेश अभिरूची परिक्षन समयन्य अभीरूची बैटरी, क्या भीरूची प्रिक्षन की यह बैटरी अमरीका में विक्षित हुई, इसमें समयन्य अभीरूची प्रिक्षन किया जाता है, इसे रोजगार के लिए चैन की हेतु किया गया, बारा प्रिक्षन बैटरी, प्रिक्षन त्यार किया गया, उनमे इसमें नो अभी रूची मापन के लिए इसमें पॉइंट रखे इसमें नाम भी वेदी करण गणना करणा त्रिपक्षियस्तान शवदावली यंत्र मैचिंग गणित्रक फार्म मैचिंग चिन्ने बनाना स्तान बारिय एक्तित्र करणा और विशर्जन कि इस तरह से किसी भी बिएक्ति के अभी रूची को मापना है तो इन पॉइंट्स में रखने उनको अभी रूची को मापा जा सकता है इसके बाद समयन्य प्रिक्षन बैटरी है किसी की बुध्धी का प्रिक्षन करना है स्वब्धी कभी रूची का सब्दों का जैसे पहले बताया आपको कि सब्द परभा कैसा है संख्यात्म कभी रूची कितनी है स्थानात्म कभी रूची कितनी है फरम परतिक्सिकर्ण कितना बैटरी परिक्षण सेंधने कि पारिक्रेंटी निःता इस प्रतिपादन शी सुट शोर। इसमें निमलिक प्रिक्षन रखे गई पहले में आठ और दूसरे में यह साथ कुस्त के आठ प्रिक्षन और शाथ कुस्त के हैं इस तरह की सब्दों की तरक्षी समंदी, सिंख्यात्मक योगता, नुमेरिकल जाज करना, मुर्थ प्रिक्षन, स्थान समंदी, यंत्र समंदी, वही सेम सेम सभी ने अपने-अपने पॉइंट दिखा रखे हैं और अभिरूचि में अपने के लिए इस तरह के टेस्ट का प्र वधान किया है, विशेश अभिरूचि प्रिक्षन में वही कि यंत्रिक, लीपिक कि कलरिकल शमंदी जो भियात्ता है, चितिक्षक, डॉक्टरी समंदी जो भिरूचि टैस्ट है, वह Ñ ज्यानिक है, तखनिक अभिरूचि, कला, मिल्टरी, संगीत, सहित है, जश्चिक्शन अभी रूची प्रिक्सन के माध्यम से हम जाच कर सकते हैं कि किस व्यक्ति में किस तरह कि अभी रूची है किसी में कलरक समंदी है किसी में अध्यापक समंदी अभी रूची है कि अध्यापन का कारियों अच्छे से करता है कोई विज्ञानिक अच्छे से बन सकता है तो कोई लगी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो लाइक कीजिए यदि कहीं डाउट है तो आप कॉमेंट के बाद में से पूछ सकते हैं थैंक यू